सोयाबीन की फसल में पहले कंप्लीट स्प्रे की बात करें तो पहले हम कीटनाशक, fungiside और tonic इन तीनों को लेने वाले हैं। फसल की अवस्था के अनुसार आपको कौन सा कीटनाशक, fungiside और tonic लेना है, चलिए वीडियो में डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले हमें कीटनाशक लेना है, लेकिन कौन सा लेना है ये निर्भर करता है आपकी फसल की अवस्था के ऊपर कि अभी आपकी सोयाबीन कितने दिन की हो चुकी है और अर्ली वेराइटी या फिर मीडियम या फिर लेट वेराइटी है। साथ में हमें यह भी देखना है कि कौन से कीट का अटैक हुआ है और कौन से कीट का अटैक आगे हो सकता है। तो सामान्य सी बात है कि पहले स्प्रे के टाइम यानी कि 25 से 35 दिन की अवस्था में stem fly, girdle beetle, ring cutter और कुछ यहाँ पर हरी सेमुल ऊपर इलिया भी नजर आती हैं। तो इनके लिए हम अलिका वाला टेक्निकल थायमेथेक्सोम प्लस लेमड़ा साइलोथ्रिन वाला टेक्निकल ले सकते हैं, या फिर सोलोमन वाला इमिडा प्लस बीटा साइफ्लोथ्रिन वाला टेक्निकल ले सकते हैं, या फिर इमामेक्टिन बेंजोइट प्लस फिप्रोनिल वाला ले सकते हैं, या फिर बायो कीटनाशक जैसे कि कोराजन, एम्प्लीगो, इन सभी में से किसी एक कीटनाशक को लेकर स्प्रे कर सकते हो। ये सभी कीटनाशक पहले स्प्रे के लिए एकदम परफेक्ट रहेंगे, वो भी बिना किसी क्रॉस insecticide के। इन कीटनाशक में से ज़्यादातर में तो पहले से दो टेक्निकल पाए गए हैं, एक तो कॉन्टैक्ट और दूसरा सिस्टमेटिक। ये अकेले ही स्टेम फ्लाई, girdle beetle और हरी सेमिल ऊपर इल्लियों के लिए काम करते हैं। अगर आपने जल्दी पकने वाली वेराइटी लगाई है तो अभी आपकी फसल फ्लोरिंग स्टेज में जाने वाली है, तो यहाँ पर आप लंबी अवधि वाली कीटनाशक दवा का ही स्प्रे करें ताकि 20 दिन के आसपास का कंट्रोल मिल जाए। 20 दिन के बाद कर बनने की अवस्था रहेगी तो सेकंड डोज का ये सबसे बेस्ट समय रहेगा। लंबी अवधि के कॉम्बिनेशन के लिए आप इनमें से किसी एक कीटनाशक को ले सकते हो। इसके लिए आप इमामेक्टिन बेंजोइट एक दशमलव नौ परसेंट ई को ले सकते हो। यह तना छेदक और फल छेदक वाले सभी कीटों या सभी इल्लियों पर अच्छा कंट्रोल देता है। या फिर आप बायो कीटनाशक के साथ प्रोफेनोफॉस, क्विनलफॉस या फिर अलिका में से किसी एक को क्रॉस में ले सकते हो। इसके अलावा आप इंडोक्साकार्ब प्लस नोवाल्यूरन वाला टेक्निकल यानी कि अदामा का प्रोडक्ट प्लेथोरा को ले सकते हैं। और अगर आप महंगी कीटनाशक के शौकीन हैं तो आप किसी से भी नहीं पूछेंगे और आप कोराजन और एम्प्लीगो इनमें से किसी एक का स्प्रे कर देंगे। तो इन सभी में से किसी एक कीटनाशक का स्प्रे अगर आप करेंगे तो आपको 20 दिन के आसपास का नियंत्रण मिल जाएगा, अगर मौसम ने साथ दिया तो। नहीं तो यही दवाई 10 दिन ही काम करेगी या फिर 20 दिन में निकाल देगी। अब आते हैं fungiside के ऊपर कि fungiside लेना है या फिर नहीं लेना है। अगर लेना है तो पहले स्प्रे में कौन सा लेना है। अगर कृषि वैज्ञानिकों एवं ज़्यादा उत्पादन निकालने वाले किसानों की माने तो उनका कहना है कि हर स्प्रे में fungiside का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि खरीफ की सीजन है, बारिश का कोई भरोसा नहीं है, कितने दिन तक पानी लगातार गिरता रहेगा इसका कोई फिक्स नहीं है। और अगर लगातार पानी गिरेगा तो अधिक नमी की वजह से सोयाबीन में फंगस लगना निश्चित है।
अगर बीमारी दिखने के बाद भी स्प्रे करेंगे तो खर्चा भी अधिक होगा और रिजल्ट भी इतना सही नहीं आ पाएगा। तो पहले ही हम ध्यान में रख के स्प्रे करेंगे तो उतना हमें परेशान नहीं होना पड़ेगा और होने वाले नुकसान से भी बच जाएंगे। पहले स्प्रे में हमें महंगे वाले नहीं बल्कि बिल्कुल बजट में आने वाले फंगिसाइड का प्रयोग करना है, जैसे हेक्साकोनाजोल हो गया, प्रोपिकोनाजोल हो गया, कार्बेंडिज्म प्लस मेनकोजेब हो गया और टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर हो गया। ऐसे फंगिसाइड लेना है जो बजट में भी हो और काम भी अच्छे से कर दे। अब आते हैं tonic के ऊपर। tonic में आपको यहाँ पर दो रिकमेंड करूँगा। पहले तो माइक्रोन्यूट्रिएंट मिक्सचर, जिसमें zinc, boron, ferrous, sulphur, copper, magnesium और कैल्शियम चिलेटेड फॉर्म में होता है, जो पानी में आसानी से घुल जाएंगे। और इसके साथ आप उन्नीस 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 का भी स्प्रे कर देना। तो किसान भाइयों, आपको एक कीटनाशक, एक tonic और एक fungiside और साथ में हो सके तो एन पी के उन्नीस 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 या फिर एन पी के बारह इकसठ जीरो का उपयोग कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ किसान भाइयों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसान साथियों अगली वीडियो में। जय जवान जय किसान।